नवस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अर्शना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ खास और स्पेशल स्टोरी तो दोस्तों आज की हमारी स्पेशल स्टोरी में आपके लिए कुछ स्पेशल स्पेशल है वो तो हम ऐसे नहीं बताएंगे उसके लिए आपको देखनी पड़ेगी हमारी ये स्टोरी स्कूल वो मंदिर है जिसकी देवी होती है विद्या और उस मंदिर के पुजारी होते है शिक्षक जो पूरी श्रधा से विद्या को पूजते हैं बच्चों को पढ़ाने का फर्स निभाते हैं और उन्हें पढ़ा लिखा कर वे इस काबिल बनाते हैं कि जीवन में आगे चल कर वे मजबूत कदमों पर खड़े हो सकें लेकिन उस समय क्या हो जब पुजारी को ही मंदिर से निकाल दिया जाए उसकी शदा भाव का गला घोर दिया जाए जी हां ऐसा ही कुछ हुआ है च्छतिस गड़ में जहां एक स्कूल में तीन महिला शिक्षकों को प्रबंधन ने ये कहकर नौकरी से हटा दिया कि वे सुन्दर नहीं है इतना ही नहीं उन्हें नौकरी से निकाले जाने का कारण आदिवासी होना भी बताया गया इस घटना के बाद से माना जा रहा है कि बाकी आदिवासी शिक्षकों और करमचारियों पर भी प्रबंधन की नजर है मौका देखते ही उन्हें भी हटा दिया जाएगा ये तीन शिक्षका स्कू करें लाइक करें शेर करें और इस तरह की बहुत सारी स्टोरी हमसे जानने के लिए हमारे चैनल को कीचिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब